प्रिंट एंड डिजिटल मीडिया असोसियेशन पड्मा के संदर्ब में निमनलिखित कथनों पर विचार कीजिए एक इसे देश भर में समाचार और समसामेक मामलों के प्रकाशकों के लिए एक स्वन यामक निकाय के रूप में पंजीकृत किया गया है दो, वर्तमान में इसकी अध्यक्षता भारत के सर्वोच न्यायाले के पूर्व न्यायाधीश करेंगे तीन, यह उन शिकायतों का समाधान करेगा जिनका प्रकाशकों ने एक महीने के भीतर समाधान नहीं किया है उपर दिये गए कत्नों में से कौन सा से सही है, हैं A. केवल एक, B. एक और तीन, C. दो और तीन, D. एक दो और तीन उत्तर, A. सरकार ने देश भर में समाचार और समसाम एक मामलों के प्रकाशकों के लिए Print और Digital Media Association, PADMA, को एक स्वन यामक निकाय के रूप में मंजूरी दे दी है संगठन का नेतरित्व उच्चन यायाले के पूर्व न्यायाधीश मूलचंद गर्ग करेंगे तथा प्रसार भारती के अंशकालिक सदस्य अशोक कुमार टंडन और पत्रकार मनोज कुमार मिश्रा इसके सदस्य होंगे कार्य ये सूचना प्रोध्योगी की मध्यवर्ती दिशानिर देश और Digital Media आचार सहिता नियम, 2021 के तहट निर्धारित आचार सहिता के अनुसार शिकायतों का निवारन करने का कार्य करेगा प्रकाशक द्वारा आचार सहिता का निरीक्षन और पालन सुनिश्चित करना प्रकाशकों को आचार सहिता के पहलों पर मार्क दर्शन प्रदान करना प्रकाशकों द्वारा पंद्रह दिनों के भीतर समाध्हान न की गई शिकायतों का समाध्हान करना प्रकाशकों के निर्नए के विरुद्ध शिकायत करता द्वारा दायर अपीलों को सुनना आचार सहिता का अनुपालन सुनिश्चित करने के लिए प्रकाशकों को मार्गदर्शन या परामर्ष जारी करना इसके साथ ही मंत्राले ने सूचना प्रोध्योगिकी, मध्यवर्ती दिशानिर देश और डिजिटल मीडिया आचार सहिता नियम 2021 के नियम 12 के तहट मई 2021 से अब तक नौस्वर नियामक निकायों को मंजूरी दे दी है निमनलिखित कथनों पर विचार करें 1. भारत ने राष्ट्रिय सुरक्षा सलाहकारों की पहली भारत मध्य एशिया बैठक की मेजबानी की 2. अंतर राष्ट्रिय उत्तर दक्षिन परिवहन गल यारा माल धुलाई के लिए जहाज रेल और सडक मार्गों का एक बहु मोड नेटवक है उपर दिये गए कतनों में से कौन सा से सही है A. केवल एक B. केवल दो C. एक और दो दोनो D. उपर युक्प में से कोई नहीं उत्तर C. प्रसंग भारत अफगानिस्तान में उभरती सुरक्षा स्थिती पर धियान देने के साथ कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, तजीकिस्तान और उजबेकिस्तान के शीर्ष सुरक्षा अधिकारियों के एक सम्मेलन की मेजबानी कर रहा है भारतिय राष्ट्रिय सुरक्षा सलाहकार अजीद दोभाल ने दिल्ली में एनसे और सुरक्षा परिशत के सचिवों की पहली भारत मध्य एशिया बैठक की अध्यक्षता की बैठक में अफगानिस्तान में वर्तमान स्थिती और क्षेत्रिय सुरक्षा और स्थिर्टा पर इसके प्रभाव पर चर्चा शान्ति पूर्ण, स्थिर और सुरक्षत अफगानिस्तान के लिए मजबूत समर्थन को दोहराया गया तथा इसकी सम्प्रभुता एक्ता और क्षेत्रिय अखंता के लिए सम्मान पर जोर दिया गया अथ्वा इसके आन्तरिक मामले में हस्तक्षेप ना करने का आग्रह किया गया प्रतिभागियों ने चाबहार बंदरगाह को अंतर राश्ट्रिय उत्तर दक्षिन परिवहन कोरिडोर के धाचे के भीतर शामिल करने के भारत के प्रस्ताफ का समर्थन किया जो मध्य एशिया के माध्यम से इरान को रूस से जोडता है अंतर राष्ट्रिय उत्तर दक्षिन परिवहन गलियारा, आइनस्टीसी, भारत, इरान, अफगानिस्तान, आर्मेनिया, अजर्बैजान, रूस मध्य एशिया और यूरोप के बीच माल दुलाई के लिए जहाज, रेल और सडक मार्गों का एक बहु मोड नेटवक है विग्यप्ती में अंतर राष्ट्रिय आतनक्वाद पर सयुक्त राष्ट्र के व्यापक सम्मेलन को जल्द अपनाने का भी आहवान किया गया है जिसे भारत ने पहली बार 1996 में प्रस्तावित किया था लेकिन मुख्य रूप से आतनक्वाद की परिभाशा पर मदभीदों को लेकर दशकों से अटका हुआ है वन्य जीव, सन्रक्षन, संशोधन विधेयक, 2021 के संदर्ब में निमनलिखित कतनों पर विचार कीजिए एक, इस बिल ने अनुसूचियों की संख्या घटा कर पांच कर दी तथा अनुसूची इफसाइट्स के परिशिष्ट में शामिल नमूनों को सूची बद करता है दो, ये बिल जीवित हाथियों के व्यावसाइक व्यापार की अनुमती नहीं देता है तीन, ये बिल किसी भी व्यक्ती को मुआवजे के साथ किसी भी बंदी जानवरों या पशूत पादों को स्वेचा से वापस करने का प्रावधान करता है उपर दिये गए कत्नों में से कौन सा से सही है, हैं? A. एक और दो, B. दो और तीन, C. एक दो और तीन, D. उपर युक्त में से कोई नहीं उत्तर, D. वन्यजीव, सनरक्षन, सन्शोधन बिल 2021 लोकसभा में वर्ष 2021 में पेश किया गया था और वर्ष 2022 में राजयसभा द्वारा पारित किया गया ये बिल वन्यजीव, सनरक्षन, एक्ट, 1972 में सन्शोधन करता है ये अधिनियम जंगी जानवरों, पक्षियों और पोधों की सुरक्षा को नियंत्रत करता है ये विधेयक कानून के तहट सनरक्षित प्रजातियों को बढ़ाने तथा वन्यजीवों एवं वनस्पतियों की लुप्त प्राय प्रजातियों के अंतरराश्ट्रिय व्यापार पर कन्वैंशन साइट्स को लागू करने का प्रयास करता है अनुसूचियों को युक्ति संगत बनाना वर्तमान में अधिनियम में शेह अनुसूचिया हैं ओपर युक्त बिल अनुसूचियों की कुल संख्या घटा कर चार कर देगा एक अनुसूचि पशू प्रजातियां जिन्हें उच्चतम स्तर की सुरक्षा प्रदान की जायेगी दो अनुसूचि दो पशू प्रजातियां जो कुछ हद तक संरक्षण के अधिन होंगी तीन साइट्स के तहत परिशिष्ट में सूची बध नमूने यह विदेयक किसी भी व्यक्ति को किसी भी बंदी पशू या पशू उत्पादों को स्वेचा से मुख्य वन्य जीवन वॉडन को सौपने का प्रावधान करता है ऐसी वस्तूओं को वापस करने के लिए व्यक्ति को कोई मुवजा नहीं दिया जाएगा सरेंदर की गई वस्तूओं राज्य सरकार की संपत्ती बन जाती है जीवित हाथी के लिए अपवाद ये बिल हाथियों के व्यावसाइक व्यापार की अनुमती देता है ये पिछले अधिनियम, वन्यजीव, सनरक्षन, अधिनियम, 1972 की विप्रीत है जो विशेश रूप से बंदी और जंगली हाथियों सहित जंगली जानवरों के व्यापार पर प्रतिबंध लगाता है भारत में राष्ट्रिय दल के मांदंध के संबंध में निमनलिखित कतनों पर विचार करें एक एक दल समय समय पर राष्ट्रिय दल का दरजा प्राप्त यक हो सकता है 2. राष्ट्रपती के साथ मिलकर AC एक पार्टी को राष्ट्रिय पार्टी या राज्य पार्टी के रूप में मान्यता देने का फैसला करता है 3. आप राश्ट्रिय पार्टी के रूप में मान्यता प्राप्त करने वाली 9 पार्टी होगी क्योंकि इसने 3 राज्यों से लोकसभा की कुल सीटों में से कम से कम 2 प्रतिशत सीटे जीती हैं उपर दिये गए कथनों में से कौन सा से सही हैं हैं A. 1 और 2 B. केवल 1 C. 2 और 3 D. 1, 2 और 3 उत्तर B. राश्ट्रिय पार्टी क्या होती है? एक राश्ट्रिय पार्टी वह होगी जिसकी उपस्थिती राश्ट्रिय स्तर पर हो जबकि एक क्षेत्रिय पार्टी की उपस्थिती केवल एक विशेश राज्य या क्षेत्र तक ही सीमित होती है A.C. के द्वारा, राजनीतिक दलों और चुनाव चेहनों, 2019 हैंडबुक के अनुसार? एक राजनीतिक दल को राश्ट्रिय दल माना जाएगा यदि एक उसे चार या अधिक राज्यों में मान्यता प्राप्त है या 2. अगर उसके उम्मीद्वारों को पिछली लोकसभा या विधान सभा चुनावों में किन ही चार या अधिक राज्यों में कुल वैध वोटों का कम से कम 6 प्रतिशत वोट मिले हो और पिछली लोकसभा चुनावों में उसके कम से कम 4 सीट हुया 3. अगर उसने कम से कम 3 राज्यों से लोकसभा की कुल सीटों में से कम से कम 2 प्रतिशत सीटे जीती हैं, कोई पार्टी समय समय पर राश्ट्रिय पार्टी का दर्जा हासिल कर सकते है या खो सकती है, जो इन निर्धारित शर्तों को पूरा करने पर निर्भर करता है अब तक, AC ने 8 दलों को राश्ट्रिय दलों के रूप में मान्यता दी है, भाजपा, कॉंग्रेस, त्रिनमूल कॉंग्रेस, CPI, MCPI, राश्ट्रवादी कॉंग्रेस पार्टी, NCP, बहुजन समाज पार्टी, BSP, और कॉनराद संग्मा की नेशनल पीपोल्स पार्टी, NPP, जिस से 2019 में मान्यता दी गई थी, ओप्रोक्त पहले मान्दंडों को पूरा करने के बाद, आप राश्ट्रिय पार्टी के रूप में मान्यता प्राप्त करने वाली नौवी पार्टी बन जाएगी, निमनल इखित में से UPI पर क्रेडिट कार्ट को स्पोर्ट करने वाला कॉन भा भारत का पहला भुक्तान गेटवे बन गया है, A. पेटियेम, B. बिल्डैस्क, C. सीसी एवन्यू, D. रेसर पे उत्तर, D. भारत में क्रेडिट सुविधा को बढ़ावा देने तथा दिजिटल भुक्तान को और मजबूत करने के उद्देश्य से रेसर पे Unified Payments Interface, UPI, पर क्रेडिट कार्ड को स्पोर्ट करने वाला भारत का पहला पेमेंट गेटवे बन गया है वर्तमान में, UPI ग्राहकों को उनके बैंक खातों के माध्यम से लेंदीन करने में सक्षम बनाता है हाला कि, UPI के साथ क्रेडिट कार्ड को जोड़ने से यह सुनिश्चित होगा कि ग्राहकों को भुक्तान के लिए हर समय अपने क्रेडिट कार्ड साथ नहीं रखना होगा भुक्तान गेटवे, ये लेंदेन प्रक्रिया में शामिल विभिन पक्षों के बीच भुक्तान डेटा को प्रमानित करने और सुरक्षत रूप से स्थानांतरित करने के लिए व्यापारियों द्वारा उप्योग की जाने वाली तक्नीक है एक बार जब भुक्तान शामिल पक्षों द्वारा स्वीकृत या अस्वीकृत हो जाता है तो भुक्तान गेटवे व्यापारी को संबंधित संदेश वापस भेज देता है कर दो